वेलकम स्टूडेंट्स, आज हम लोग क्लास 11 के एक चैप्टर complex number का थियोरी का थर्ड पार्ट पढ़ने जा रहे हैं। इसमें हम लोग complex number का अलजेब्रा, मतलब उसका जोड़ घटाव गुणा भाग, additive inverse, multiplicative inverse, conjugate of a complex number, conjugation और some important facts related to conjugate के बारे में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। आइए सबसे पहले अलजेब्रा ऑफ complex number में सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि complex number का जोड़ घटाव गुणा भाग साधारण गणित के जो नियम आप जानते हैं उन्हीं विधियों से होगा, है ना। complex numbers का योग, अंतर, गुणा, भाग, ये सब साधारण गणित के नियमों से होता है। साधारण गणित के नियमों से, मतलब जो भी जोड़ घटाव गुणा भाग का नियम पढ़े हैं ना, उसी से होता है। आइए कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे आ, दो complex number दो प्लस तीन आयोटा और सात प्लस तेरह आयोटा लेते हैं। साधारण गणित का नियम है कि पहले कोष्टक तोड़ते हैं, तो कोष्टक तोड़े हम लोग, दो प्लस तीन आयोटा सात प्लस तेरह आयोटा। फिर नियम यह है कि सजातीय संख्याओं को यानी लाइक नंबर्स को आपस में जोड़ते हैं और विजातीय यानी अनलाइक नंबर्स को आपस में। तो दो प्लस सात आपस में और तीन आयोटा प्लस तेरह आयोटा आपस में, तो सात दो नौ और तीन आयोटा तेरह आयोटा, ये हो जाएगा सोलह आयोटा। ये हो गया हम लोग का दो complex number का। आ, चलिए इसके बाद आगे, यह जोड़ है ना, गुणा भी उसी तरह से, जैसे दो प्लस तीन आयोटा है और दो माइनस तीन आयोटा, तो ये तो a plus b into a minus b के फॉर्म में है, तो उसकी मदद से ए स्क्वायर टू ए स्क्वायर और माइनस थ्री आयोटा का स्क्वायर, तो four minus nine iota square, ये हो जाएगा four minus nine iota square का तो मान माइनस वन होता है, याद होगा आप लोग को पावर्स ऑफ आयोटा से, फोर प्लस नाइन थर्टीन। या मान लीजिए आपको दे दिया गया भाग दो प्लस तीन आयोटा और भाग में है आपका वन प्लस आयोटा, तो भाग को हम लोग बटा में लिखते हैं ना, डिवाइड करने को हम लोग बटा में लिखते हैं, two plus three iota upon one plus iota, और फिर इसके बाद कैलकुलेशन में चाहे जो आए। तो ये अलजेब्रा ऑफ complex number साधारण गणित के नियमों से होता है। दूसरी बात हम लोग पढ़ने जा रहे हैं एडिटिव इनवर्स। एडिटिव इनवर्स of complex number Z. Additive inverse योगात्मक प्रतिलोम, योगात्मक प्रतिलोम यानी जोड़ वाला उल्टा। तो देखिए अगर दो complex number का जोड़ करने पर जीरो आए तो दोनों एक दूसरे के एडिटिव इनवर्स कहलाते हैं। यदि दो complex number का एडिशन जीरो हो तो वो दोनों complex number एक दूसरे के एडिटिव इनवर्स कहलाते हैं। ऐसे में जेड का एडिटिव इनवर्स यानी योगात्मक प्रतिलोम एडिटिव इनवर्स होगा माइनस जेड। कारण, कारण यही कि जेड और माइनस जेड को हम लोग जब ऐड करेंगे तो जेड माइनस जेड आपस में कैंसिल हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये हुआ। तो उसी तरह से टू प्लस थ्री आयोटा का एडिटिव इनवर्स यानी कि योगात्मक प्रतिलोम हमको बताना है, तो कुछ नहीं, माइनस लगा देना है, minus two minus three iota. या पाँच प्लस सात आयोटा का योगात्मक प्रतिलोम हमको निकालना है, तो या दोनों में माइनस है, सपोज that minus, तो इसमें चाहे जो भी हो माइनस हम लगाएंगे, अपने आप जो होने वाला होगा वो होगा। तो पाँच प्लस सात आयोटा। तो ये मैंने बताया एडिटिव इनवर्स के बारे में। अब एक दो छोटी बात असल में मैं बताने जा रहा हूँ अब इसके बाद conjugate के बारे में, लेकिन conjugate से पहले मुझे एक चीज़ आपको याद दिलाना होगा जो कि पहले मैं पढ़ा चुका हूँ पार्ट वन में ही, real and imaginary part of Z. याद तो होगा आपको रियल और इमेजिनरी पार्ट ऑफ जेड। तीसरा, यदि कोई complex number Z x plus iota Y को रिप्रेजेंट कर रहा है तो जेड का रियल पार्ट एक्स होता है और इमेजिनरी पार्ट वाई होता है। आयोटा का फैक्टर, आयोटा का कोफिशिएंट, आयोटा का जो गुणांक है। तो ऐसे मान लीजिए जेड वन बराबर है टू माइनस थ्री आयोटा, तो आर ई जेड वन है टू और I am Z one है माइनस थ्री। आयोटा का कोफिशिएंट जो यहाँ है माइनस थ्री है, थ्री नहीं है माइनस थ्री है, चिन्ह सहित लेते हैं हम लोग। अब यहीं पर मैं आपको बताने जा रहा हूँ conjugate, conjugate of Z. Z तो complex number का नाम है, conjugate को हिंदी में बोलते हैं संयुग्मी राशि, संयुग्मी राशि है ना। देखिए किसी complex number का conjugate सिंबल तो होता है जेड बार, सिंबल होता है जेड बार। किसी complex number जेड का conjugate का सिंबल हुआ जेड बार, और ये कैसे मिलता है? तो इमेजनरी पार्ट का चिन्ह बदलने से, यानी आयोटा वाला जो उसमें हिस्सा है उसका चिन्ह बदलने से, है ना। एग्जाम्पल देखिए ना जरा, जेड बराबर दिया है टू प्लस थ्री आयोटा, तो जेड बार बराबर होगा टू माइनस थ्री आयोटा। ध्यान दे रहे हैं, बस इमेजनरी पार्ट का चिन्ह बदला जाता है। सपोज that Z one बराबर है ए प्लस आयोटा बी, तो जेड वन का बार यानी जेड वन का conjugate होगा ए माइनस आयोटा बी। आइए इस पर आगे का सोच लेते हैं जरा। मेन आज का टॉपिक conjugate ही है, conjugate, conjugation, इस पर हम लोग बात करेंगे। सपोज that Z बराबर है आपका minus three minus eight iota, तो जेड टू का conjugate minus three plus eight iota, हमको इमेजनरी पार्ट का आयोटा वाले हिस्से का चिन्ह बदलना है। अब आइए इससे रिलेटेड कुछ ज़रूरी बातें मैं आपको बताने जा रहा हूँ। Conjugate तो जान गए आप, conjugation की बात अब मैं करने जा रहा हूँ, बल्कि important facts, facts related to conjugation या related to conjugate of Z, Z के conjugate से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। पहला फैक्ट क्या है, किसी complex number में उसके conjugate से गुणा कीजिएगा तो रियल पार्ट ऑफ जेड का square plus imaginary part of Z का स्क्वायर आएगा। देखिए इसका, इसका एक्सप्लेनेशन देखिए, मतलब व्याख्या। सपोज that Z है आपका ए प्लस आयोटा बी, हम्म, तो यहीं पर आर ई जेड ए होगा और I am Z B होगा। याद तो होगा आपको, आयोटा का जो गुणांक है, जो कोफिशिएंट है, केवल वो इमेजनरी पार्ट कहलाता है। फिर जेड बार हो गया आपका ए माइनस आयोटा बी, तो जेड गुना Z bar A plus iota B A minus iota B, जानते ही हम लोग, सिंपल अलजेब्रा का रूल यहाँ लगता है। तो गुणा होगा आपका A plus B A minus B से, A square minus iota B का होल स्क्वायर। ध्यान दीजिएगा आप लोग जरा। फिर तो A square minus iota square और बी स्क्वायर, आयोटा स्क्वायर का मान माइनस वन होता है ना, तो A square minus minus one B square, तो बराबर हुआ A square plus B square. फिर उसमें ए क्या है, वही तो है real part of Z, real part of Z का स्क्वायर, इमेजनरी पार्ट ऑफ जेड का स्क्वायर। इसमें आयोटा नहीं रहा, यानी किसी complex number को उसके conjugate से गुणा करते हैं तो उसमें जो आयोटा दिख रहा होता है वो खत्म हो जाता है और रियल बन जाता है। किसी complex number को उसके conjugate से गुणा करने पर वह रियल हो जाता है। याद कीजिए, जानबूझकर मैं दो तीन बार बोल रहा हूँ क्योंकि इसकी ज़रूरत है। किसी complex number को उसके conjugate से गुणा करने पर वह रियल नंबर में कन्वर्ट हो जाता है।
और इस प्रक्रिया को conjugation कहते हैं, संयुग्मीकरण, conjugation, संयुग्मीकरण करण। देखिए जैसे वो एक मैंने बताया ना यहाँ, जैसे एक बटे में ए प्लस आयोटा बी है, तो conjugation हम लोग वहाँ करते हैं जहाँ complex number बटा के नीचे हो। Conjugation हमको वहाँ करने की ज़रूरत होती है जहाँ बटा के नीचे आयोटा हो और आयोटा को हटाना है, तो वहाँ आयोटा को हटाने के लिए इसके conjugate से ऊपर नीचे गुणा कर देते हैं हम, A minus iota B, A minus iota B. और आपने देखा ही गुणा होने पर क्या आया है, ऊपर तो जस का तस, नीचे में एक तरह से A plus B into A minus B, A square minus iota B का स्क्वायर, फिर तो A minus iota B, A square minus iota square B square, A minus iota B, ये हो गया आपका A square minus iota square का मान हुआ माइनस वन, तब बी स्क्वायर, है ना, यहाँ तक आ रहा है ना कैमरा में, ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर, ये हुआ हम लोग का conjugation. पर चलिए एक और एग्जांपल ले रहा हूँ मैं, जैसे जैसे आपका तीन बटा में सात प्लस पाँच आयोटा है, मुझे conjugation करना है, तीन बटा में सात प्लस पाँच आयोटा है। Conjugation मतलब मुझे नीचे में से आयोटा हटाना है, इसके लिए मैं इसके conjugate से ऊपर नीचे गुणा करूंगा। ऐसे तो यह प्रक्रिया देखने में आपको परिमेयकरण जैसा, रेशनलाइजेशन याद तो होगा, रेशनलाइजेशन उसके जैसा लग रहा है। सात माइनस पाँच आयोटा, तो अगर प्रक्रिया याद है तो सीधे नीचे में सात स्क्वायर प्लस पाँच स्क्वायर, ऊपर में तीन से गुणा होकर इक्कीस घटाओ पंद्रह आयोटा, इक्कीस घटाओ पंद्रह आयोटा, नीचे में उनचास प्लस पच्चीस, तो ये हो गया आपका इक्कीस माइनस पच्चीस आयोटा बटा में चौहत्तर हो गया conjugation. अब आपने जब इतना देख लिया conjugate क्या है, conjugation क्या है, तो अब इससे रिलेटेड अगली बात, इससे रिलेटेड हम लोग प्रॉब्लम्स भी देखेंगे। आइए कुछ और बातें हम लोग जानते हैं। हम्म, देखिए किसी complex number में, ये तीसरी मैं बात बता रहा हूँ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में, और ये टू। तो किसी complex number में, में उसके conjugate नंबर को हम लोग यदि जोड़ते हैं तो केवल रियल पार्ट ही वहाँ बचता है, वो भी दो बार बचता है। जैसे a plus iota b complex number है और a minus iota b उसका conjugate है, तो माइनस प्लस होने के चलते कटेगा, और a real part है तो देखिए दो बार ना बचा टू ए, वही मैंने ऊपर लिखा है। किसी complex number में उसका conjugate नंबर घटाते हैं तो उल्टा इमेजनरी पार्ट उसका दो बार बचता है। जैसे a plus iota B में से हम घटा रहे हैं a minus iota B, तो a cancel हुआ, ये आयोटा बी और minus minus plus iota b, तो टू आयोटा बी। तो ध्यान रहे यहाँ मैंने एक गलती किया, two iota, two iota imaginary part, ध्यान रहे जेड माइनस जेड बार। और वैसे ही छः नंबर दो complex number के गुणा का होल conjugate बराबर पहला का conjugate गुना दूसरा का conjugate. सात नंबर दो complex number के भाग का होल conjugate मतलब ऊपर वाला का conjugate बटता नीचे वाला का conjugate. एग्जाम्पल इस पर लूँगा मैं, तुरंत मैं एग्जाम्पल लूँगा। और वैसे ही आठवां नंबर जोड़ घटाव गुणा भाग तो हो ही गया। किसी complex number के conjugate का होल conjugate फिर से वही complex number होता है, कोई बदलाव नहीं होता है। मान लो आप z बराबर है आपका a plus iota B, आपने conjugate किया a minus iota B हुआ, आप फिर conjugate कर रहे हो तो फिर चिन्ह बदलेगा तो माइनस से प्लस हो जाएगा, सेम थिंग पहला वाला ही आ गया। किसी complex number के conjugate का conjugate वही complex number होता है। ये हुआ। इस पर एग्जाम्पल मान लो छः नंबर सपोज that आपको समझना है। अब इसके बाद बस एक चीज़ बता बचा हुआ है, multiplicative inverse of a complex number. Suppose that z बराबर है two plus three iota, Z two बराबर है पाँच प्लस तीन आयोटा। तो मैंने कहा जेड वन बटा में जेड टू का होल conjugate बराबर जेड वन का conjugate बटा में जेड टू का conjugate. मतलब मैं कह रहा हूँ कि दो प्लस तीन आयोटा बटे में पाँच प्लस तीन आयोटा का होल conjugate हम निकालें, या ऊपर वाले का अलग conjugate निकाल दें, नीचे वाले का अलग conjugate निकाल दें, या तब कैलकुलेट करें, सेम होगा। ध्यान दे रहे हैं आप लोग, हम लोग कैलकुलेट करके तब होल conjugate निकालें या ऊपर नीचे वाले दोनों का अलग अलग conjugate निकालें, दोनों समय सेम सिचुएशन होता है। ये हो गया हम लोग के complex number के conjugation के बाद जब आप कैलकुलेट कीजिएगा तो यही आया। आइए मैं आपसे बात कर रहा हूँ multiplicative inverse, multiplicative इनवर्स ऑफ जेड मतलब जेड का गुणात्मक प्रतिलोम, जेड का गुणात्मक प्रतिलोम बड़ा सिंपल है, बस वन बाई जेड। जैसे ए प्लस आयोटा बी का गुणात्मक प्रतिलोम, ए प्लस आयोटा बी का गुणात्मक प्रतिलोम, तो क्या बताया गया है कि जेड का गुणात्मक प्रतिलोम यानी जेड का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है वन बाई जेड, तो इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हुआ one by A plus iota B. फिर हम लोग बात आगे बढ़ाते हैं, one by A plus iota B है ना, स्टैंडर्ड फॉर्म में लाने के लिए conjugation कर रहे हैं, नीचे में है जो ए माइनस आयोटा बी से हम ऊपर नीचे गुणा किए, फिर तो क्या होगा, ऊपर हुआ आपका ए माइनस आयोटा बी और नीचे में एक तरह से A plus B into A minus B, तो A square minus iota B का स्क्वायर, फिर तो ए माइनस आयोटा बी और बटा में ए स्क्वायर और minus iota square B square, A minus iota B A square minus iota square का मान माइनस वन, माइनस वन गुना बी स्क्वायर, फिर तो ए माइनस आयोटा बी नीचे में A square plus B square. ध्यान दे रहे हैं आप लोग, ये हुआ। स्टैंडर्ड फॉर्म में बदलने की कोशिश यदि मैंने कर रहा था, अब नीचे में आयोटा नहीं रह गया, जो भी आयोटा ऊपर ही है तो ऊपर वाले को तोड़ेंगे, ऊपर वाला दोनों अलग अलग, A square plus B square, यहाँ भी A square plus B square. Actually multiplicative inverse तो यही हो गया था, मैं इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में बदलना चाहता था। स्टैंडर्ड फॉर्म में बदलना मतलब रियल पार्ट अलग और इमेजनरी पार्ट अलग करना। तो ये complex number के अलजेब्रा से रिलेटेड मौलिक बातें हो गई है ना। अब इससे रिलेटेड जो भी चीज़ है आप खुद से कर सकते हैं। अब मान लो आपसे कह दिया गया कि वन टू प्लस थ्री आयोटा का होल स्क्वायर निकालो, तो वही सिंपल अलजेब्रा का जो मामला है कि A square plus B square plus two A B, जो भी आए कैलकुलेट कर लेना है। मुझे आशा है आप लोगों से इसके आधार पर सवाल बनेगा, तो सिंपल अलजेब्रिकल प्रॉब्लम्स जो होंगे बनाइएगा आप लोग। Thank you all.